तो जो उनकी जो माता थी, उनके झूठे बर्तन धुआ करती थी और जो कुछ बच जाता था उसे माँ भी खाया करती और नारद जी भी खाया करते। जब चातुर्मास समाप्त हो गया तो संत जाने लगे, नारद जी भी उनके पीछे पीछे हो लिए। तो संतों ने कहा कि नारद, हम तुझे अभी नहीं ले जा सकते क्योंकि तेरी माँ ने हमारी बहुत सेवा करी है और तू माँ के अकेला ही बेटा है। अगर हम तुझे ले जाएंगे तो माँ हमें भाई श्राप देगी, कष्ट होगा। अगर हम उसके एक लड़का है उसको ले जाएंगे तो। जब माता जी निपट जाएं तो हमारे साथ चले चलना। तो संतों ने उनको एक मंत्र दिया और उस मंत्र का जाप करने लगे। कौन? नारद जी। तो सोच रहे थे कि भाई कैसे माता जी निपटे, और नारद जी उसी दिन से भजन तो करें करें, मंत्र का जाप तो करें करें, और तिलक छापे लगाने लग गए। तो माताओं को एक बड़ा कष्ट होता है कि हमारा कहीं बेटा बाबा जी ना हो जाए, चाहे भले सब कुछ बन जाए, नेता बन जाए खूब कोई दिक्कत नहीं, चोर भी बन जाए तब भी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन बाबा नहीं बन जाए, ऐसा मन में रहता कि बाबा नहीं बन जाए। तो माता जी सोचती थी नारद जी की कि मैं इसकी जल्दी से शादी कराऊं, कोई रुनक झुनक वाली बहू आ जाए और ये फिर मुझे ये भय खत्म हो जाएगा कि बाबा जी नहीं होगा। और नारद जी सोचते कि मैं अभी तो सोच रहा हूं कि ये माता जी कब निपटेंगी और फिर मुझे श्रीमती जी के बारे।